Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं 1 अप्रैल 2021 से यूपीएसआई के फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन यहाँ पर कल मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है ताकि आप फॉर्म भरते समय उन डॉक्यूमेंट्स को लगा सको बिल्कुल सही, ठीक है। तो वहाँ पर कई ऐसे क्वेश्चंस मेरे सामने आए कि जिनके लिए मुझे एक वीडियो बनाना जरूरी समझा मैंने। क्या कि पहले तो आप ये जान लो कि कौन-कौन से स्टूडेंट ऐसे हैं जो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन से छात्र जो हैं वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये सारा कुछ आज की इस वीडियो में बताया गया है। जैसे कल एक क्वेश्चन आया, ग्रेजुएशन अपीयरिंग वाले क्या फॉर्म भर सकते हैं जिनका लास्ट ईयर चल रहा है ग्रेजुएशन में, तो इसके बारे में बात करेंगे। जिनके पास ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं है वो क्या करें। देखो, रिजल्ट अलग होता है, डिग्री अलग होती है। अगर आपके पास ग्रेजुएशन का सा-, फाइनल ईयर का रिजल्ट है और डिग्री नहीं है तो इसका भी मैं जवाब देने वाला हूं। जिन छात्रों का ग्रेजुएशन का ऑनलाइन रिजल्ट आ गया लेकिन अभी उनको अंक पत्र जो आपका रिजल्ट होता है वो आपको नहीं मिला, जो आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलता है, जिस भी यूनिवर्सिटी से आप अपना ग्रेजुएशन करते हैं, तो वो बेचारे क्या करें। इन सारे डाउट्स या इन सारे क्वेश्चंस के मैं आपको जवाब देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपकी जानकारी के लिए इंपॉर्टेंट बुक्स मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों, अगर आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं तो ये कुछ बुक आपके लिए हैं। Chakshu Publication की है, उत्तर प्रदेश पुलिस उपनिरीक्षक एसआई, देख लीजिए। इसमें आपको 13 सॉल्व पेपर दिए हुए हैं। कितने दोस्तों? 13 सॉल्व पेपर आपको दिए गए हैं, जिसमें 2017, 2011, 2001, दो, 1999, 1991 के तक के सारे क्वेश्चंस पेपर आपको एक ही बुक में सम्मिलित कर दिए गए हैं। अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इसको बुक को परचेस कर सकते हैं। ध्यान रखना, परचेस करोगे तो मुझे कुछ पैसे नहीं मिलेंगे, नहीं तो आप लोग सोचो, आपके दिमाग में कई बातें आती हैं। 2000 से ज़्यादा आपको ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न मिल जाएंगे, वो भी व्याख्यात्मक हल के साथ, ठीक है। तो आप लोगों को यूपीएसआई की प्रिपरेशन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अगर आप इस बुक से स्टडी करते हैं, ठीक है। और प्रैक्टिस बुक है, आप लोगों के लिए यूजफुल भी होगी। और भी बुक बता देता हूँ। एक बुक ये रही आपकी, यही Chakshu Publication की है, 10 प्रैक्टिस सेट है, उसमें सॉल्व पेपर थे प्रीवियस ईयर के, इसमें 10 प्रैक्टिस सेट हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें केवल और केवल प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और साथ में 2 सॉल्व पेपर भी आपके दिए हुए हैं 2017 वाले, ठीक है। और ये जो आपकी बुक है इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को समाहित किया गया है। अगर आप प्रैक्टिस, देखो प्रैक्टिस तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस बुक तो आप परचेस कर ही लेना, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगी ये बुक, ठीक है। इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ही प्रोवाइड करवा दूंगा। पूरी पब्लिकेशन, पब्लिकेशन का लिंक नहीं होगा, अमेजॉन फ्लिपकार्ट का लिंक होगा, जहां से आप परचेस करना चाहते हैं वहां से आप परचेस कर सकते हैं, कोई भी कहीं भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
ऐसे छात्र जिनका मूल विधि संविधान कमजोर है तो ये बुक उनके लिए है, ठीक है। मूल विधि और संविधान के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इस बुक में समाहित किया गया है। पिछले साल में जो भी मूल विधि और संविधान से क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी इस बुक में आपको मिल जाएंगे, एक ही जगह आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये जो आपकी बुक है Chakshu Publication की, मुझे अच्छी लगी। मैंने एक दो प्रैक्टिस सेट इनके देखे भी हैं तो काफ़ी अच्छे लगे, तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। और वहाँ पर मैं आपको एक और बता चुका था, तो वो आपके मर्जी है, जो भी आप परचेस करना चाहें वो आप परचेस कर सकते हैं, इसमें मेरा कोई भी फ़ायदा नहीं है। बस आप लोगों के हित के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि ये तीन बुक मैंने जो आपको बताई हैं आप लोगों के लिए यूज़फुल हैं, खरीद लीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपने यूपीएसआई की नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ी होती तो कई क्वेश्चंस के आंसर आपको नोटिफिकेशन में ही मिल जाते। अब देखो शैक्षिक अर्हताएं, आप सभी लोग जानते हैं कि इसमें आप लोगों को ग्रेजुएशन पास होना जरूरी है। अब देखना यहाँ पर लिखा है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी भी विद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो टिप्पणी में यहाँ पर इन्होंने साफ साफ आप लोगों के लिए टिप्पणी दे दी है कि आवेदन करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता अवश्य धारित कर लेनी चाहिए। जो भी शैक्षिक अर्हता है स्नातक अभ्यर्थी को वो पहले से ही धारण करना चाहिए जब आपकी आवेदन की अंतिम तिथि हो। दूसरी बात, उसकी अंक तालिका अथवा प्रमाण पत्र उसके पास उपलब्ध होना चाहिए। अंक तालिका का मतलब होता है आपका रिजल्ट, प्रमाण पत्र का मतलब होता है आपकी डिग्री। आपका रिजल्ट और आपका जो प्रमाण पत्र है उसके पास उपलब्ध होना चाहिए, यानी कि अभ्यर्थी के पास। अपेक्षित शैक्षिक अर्हता हेतु परीक्षा में सम्मिलित हुए, यानी कि एपियर्ड, कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं अभी जो परीक्षा में एपियर्ड हैं जिनका लास्ट ईयर चल रहा है, कोई बीए लास्ट ईयर कर रहा होगा, बीकॉम लास्ट ईयर कर रहा होगा, बीएससी लास्ट ईयर लास्ट ईयर कर रहा होगा, जो भी ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में है, तो ध्यान रखना। अथवा सम्मिलित होने यानी कि ये अपीयरिंग वाले जो अभ्यर्थी हैं वो इस भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। देखो सीधा लिख दिया है कि भैया इस भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे, ठीक है। अब देखते पहली देखो यहां से एक आपका डाउट क्लियर हो गया, जो अपीयरिंग वाले स्टूडेंट हैं आप इस फॉर्म को यूपीएसआई के फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है, ध्यान देना। अब देखो आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथा यथार्थता, शुद्धता एवं समकक्षता को सिद्ध करने के लिए अभिलेखीय साक्ष्य प्रस्तुत करने का दायित्व अभ्यर्थी का होगा। इस संबंध में बोर्ड का अंतिम निर्णय होगा, ठीक है। ये तो आपकी जानकारी के लिए बताया है। पहली बात तो अपीयरिंग वाले छात्र इस वैकेंसी के लिए आ, मतलब एलिजिबल नहीं है। दूसरी बात, जिनके पास बीएससी, बीकॉम, बीएड जो भी आपने करा हुआ है ग्रेजुएशन में, जो भी आपने ग्रेजुएशन में करा हुआ है, आपके पास रिजल्ट है लेकिन प्रमाण पत्र यानी कि डिग्री नहीं है, क्या इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल।
जी हाँ, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, आराम से इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए, लेकिन ध्यान रखना सिलेक्शन होने तक, जब आपका वेरिफिकेशन हो तब तक आपको यूनिवर्सिटी से अपनी डिग्री प्राप्त कर लेना चाहिए। समझ गए क्या कहना चाह रहा हूं मैं? आप आराम से फॉर्म अप्लाई कीजिए अपनी बीएससी की या कोई कोई भी किया हो, सपोज करो बीएससी किया तो बीएससी की फाइनल ईयर की जो मार्कशीट है उस मार्कशीट को आप अपलोड करोगे। सुनते जाना, क्योंकि उसमें तीनों ही ईयर के मार्क्स दिए हुए होते हैं अगर आपने देखा हो तो। तो आप बीएससी फाइनल ईयर की मार्कशीट के आधार पे यूपीएसआई का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास अभी प्रेजेंट टाइम में डिग्री नहीं है, क्योंकि इतनी जल्दी आपकी डिग्री नहीं बन पाएगी और ना ही आपको यूनिवर्सिटी दे पाएगी बना करके। सुनते जाना प्यारी पूरी बात, ठीक है, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो आपके पास डिग्री नहीं है, लास्ट ईयर की मार्कशीट के साथ कुछ भी आपने किया हो, बीए किया हुआ है आपने, बीकॉम किया हुआ है, बीएससी किया हुआ है, कुछ भी ग्रेजुएशन में किया हो, उसकी लास्ट ईयर की मार्कशीट उठाना, उसी को अपलोड कर देना, वहां से आप यूपीएसआई का फॉर्म अप्लाई कर देंगे। अब एक डाउट बहुत बड़ा है आपके सामने, कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिनका रिजल्ट आ गया, मतलब लास्ट ईयर चल रही थी, रिजल्ट आ गया, पास भी हो गए, ग्रेजुएशन भी कर ली, उनका ऑनलाइन रिजल्ट आ गया। ऑनलाइन में तो आप सभी लोग जानते हैं एक छोटी सी स्लिप आती है, उसमें आपको दिया हुआ होता है सब कुछ, ठीक है, लेकिन अंक पत्र नहीं आया उनका। अंक पत्र का मतलब होता है आपका रिजल्ट, ठीक है। तो ऐसे स्टूडेंट भी फॉर्म अप्लाई कर दें, क्योंकि जब आपका एग्ज़ाम होगा, आपका एग्ज़ाम का रिजल्ट आ जाएगा, वेरिफिकेशन होगा, तो आप लोगों के पास तब तक मार्कशीट और अपनी जो प्रमाण पत्र यानी कि डिग्री है वो भी आपको प्राप्त हो जाएगी। समझ रहे हैं क्या कहना चाह रहा हूं मैं? जिनका ऑनलाइन रिजल्ट आ गया लेकिन उनके हाथ में अभी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो रिजल्ट मिलता है वो रिजल्ट नहीं है, केवल अभी ऑनलाइन आया आपका, तो वो भी अप्लाई कर दें फॉर्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें, ठीक है। नहीं तो आप लोग फॉर्म को छोड़ दो, आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। केवल कौन फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएगा, वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे जो ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में यानी कि अपेयरिंग में होंगे, वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी आपने किसी भी तरीके से ग्रेजुएशन कर लिया है, आपके पास रिजल्ट नहीं है तो ऑनलाइन स्लिप होगी, उस ऑनलाइन स्लिप की आधार पे आप रिजल्ट को अपने यूपीएसआई के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं, सिलेक्शन भी ले सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो आपके डाउट थे वो मैंने आपको बता दिए, ठीक है। ध्यान रखना कौन फॉर्म नहीं भर पाएगा, अपेयरिंग वाले फॉर्म नहीं भर पाएंगे, जिनके पास मार्कशीट है और जिनके पास डिग्री नहीं है तो वो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं मार्कशीट के बेस पे। डिग्री आप जब आपका वेरिफिकेशन हो तब तक आप प्राप्त कर लीजिएगा यूनिवर्सिटी से, हाँ, लेकिन ढील नहीं डालिएगा, प्राप्त कर लीजिएगा, नहीं तो आप लोग सोच लो कि अरे अब तो फॉर्म भर गया, अब बाद में देखेंगे। लेकिन ग्रेजुएशन की अगर आप डिग्री चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी, जिस भी यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन किया है वहाँ जाना पड़ेगा, आपको अप्लाई करना पड़ेगा, फिर आपकी डिग्री प्राप्त होगी, ठीक है। दूसरी बात, जिनके पास रिजल्ट भी नहीं है ना डिग्री है, लेकिन ऑनलाइन स्लिप है, क्या उसके आधार पर फॉर्म भर सकते हैं? बिल्कुल उसके आधार पर भी आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ग्रेजुएशन आपने पास कर लिया, बस वही तो आपका मेन है। ग्रेजुएशन आपने पास कर लिया, ऑनलाइन स्लिप के बेस पे आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद आपकी जब रिजल्ट आ जाए, डिग्री आ जाए, जब वेरिफिकेशन हो तो एक एफिडेविट एफिडेविट लगेगा आपका कि भैया उस टाइम मैंने ये तो प्राप्त कर लिया था, लेकिन भारत सरकार ने मुझे रिजल्ट नहीं दिया था, फॉर्म में छोड़ नहीं सकता था, इस वजह से मैंने ऑनलाइन स्लिप के आधार पर मैंने क्या कर दिया, अपना यूपीएसआई का फॉर्म भर दिया। अब मेरे पास दोनों आ गए, आप देख लीजिए, वेरिफिकेशन कर लीजिए, बस बात खत्म। डिग्री का तो वेरिफिकेशन बहुत ही कम है कि जो वेरिफिकेशन वाले बंदे होते हैं वो डिग्री मांग लें वेरिफिकेशन में, बहुत बाई चांस है, लेकिन फिर भी हम लोग रिस्क नहीं लेंगे, हम लोग बनवा लेंगे जब हमारा वेरिफिकेशन होगा तब तक, ठीक है। तो आपके सारे डाउट क्लियर है। फिर भी कोई डाउट हो तो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। जो भी आपका डाउट रह गया हो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, लेकिन कमेंट्स इतने आ जाते हैं कि मैं उनका रिप्लाई नहीं कर पाता हूं। तो आपके लिए सबसे अच्छा क्या है, इंस्टाग्राम का लिंक मैं प्रोवाइड करवाता हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो इंस्टाग्राम पे आकर के मेरे से पर्सनली मैसेज करके पूछ लीजिएगा, तो मैं हर एक के मैसेज का जवाब देता हूं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो मेरे इंस्टाग्राम पे मेरे से मैसेज पूछता है और मैं उसका जवाब नहीं देता हूं, हर एक के मैसेज का रिप्लाई दे देता हूं। तो अगर आप इंस्टाग्राम पे पूछ लोगे तो मैं वहां पर भी आपको जवाब दे दूंगा। यूट्यूब पे थोड़ा मुश्किल है क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं इस वजह से, ठीक है। तो आपके सारे डाउट क्लियर होंगे, हो गए होंगे, फिर भी कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ लीजिएगा। दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।